दुनिया में विकलांगता का एक प्रमुख कारण अवसाद है। संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में लगभग 10% वयस्क अवसाद से जूझ रहे हैं। पर चूंकि ये एक मानसिक रोग है, इसलिए इसे समझना उच्च कोलेस्ट्रॉल के स्तर को समझने की तुलना में बहुत कठिन हो सकता है। भ्रम का एक मुख्य स्रोत अवसाद और निराशा की भावना के बीच का अंतर है। लगभग हर व्यक्ति कभी न कभी निराशा महसूस करता है। खराब ग्रेड मिलना, नौकरी खो देना, बहस में पड़ना, यहाँ तक कि किसी दिन बारिश होने से भी दुख हो जाता है। कभी कभी कोई ट्रिगर नहीं होता है, ये बस अपने आप ही प्रकट हो जाता है। फिर परिस्थितियां बदल जाती हैं और वे दुख की भावनाएं गायब हो जाती हैं। नैदानिक अवसाद अलग होता है। ये एक चिकित्सा विकार है और ये केवल आपके चाहने से दूर नहीं होता है। ये लगातार कम से कम 2 सप्ताह तक बना रहता है और काम करने, खेलने या प्यार करने की क्षमता में काफी हस्तक्षेप करता है। अवसाद के बहुत से अलग अलग लक्षण हो सकते हैं। निम्न मनोदशा, उन चीजों में दिलचस्पी का अभाव जिनमें आपको सामान्य रूप से आनंद मिलता है, भूख में बदलाव, महत्वहीन या अत्यधिक अपराध बोध महसूस करना, बहुत अधिक या बहुत कम सोना, एकाग्रता में कमी, बेचैनी या मंदता, थकान या आत्महत्या के विचार बार बार आना। मनोरोग विज्ञान के दिशा निर्देशों के अनुसार यदि आपको इनमें से कम से कम 5 लक्षण हैं तो आप अवसाद से ग्रस्त हैं और इसका संबंध केवल व्यवहार संबंधी लक्षणों से नहीं है। अवसाद की शारीरिक अभिव्यक्ति दिमाग के अंदर होती है। सबसे पहले ऐसे परिवर्तन होते हैं जिन्हें नंगी आंखों और एक्सरे दृष्टि से देखा जा सकता है। इनमें फ्रंटल लोब और हिप्पोकैम्पस के छोटे मोटे परिवर्तन शामिल हैं। अधिक सूक्ष्म पैमाने पर अवसाद कुछ चीजों से संबंधित होता है। कुछ न्यूरोट्रांसमीटर्स, विशेष रूप से सेरोटोनिन, नॉरएपिनेफ्रिन और डोपामाइन का असामान्य संचरण या कमी, सर्केडियन लय की गड़बड़ी या आपके निद्रा चक्र के REM और स्लो वेव भागों में विशिष्ट परिवर्तन तथा हार्मोन की असामान्यताएं जैसे कॉर्टिसोल की अधिकता और थायराइड हार्मोन्स का अनियंत्रित होना। लेकिन तंत्रिका विज्ञानियों को अभी भी इस बात की पूरी जानकारी नहीं है कि अवसाद किस कारण से होता है। लगता है ऐसा जीन और पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया के कारण होता है, पर हमारे पास ऐसा नैदानिक उपकरण नहीं है जो सटीक ढंग से यह अनुमान लगा सके कि ये कहाँ और कब प्रकट होता है। और चूंकि अवसाद के लक्षण अमूर्त हैं, इसलिए ये जानना कठिन है कि कौन ठीक दिख रहा है लेकिन वास्तव में संघर्ष कर रहा है। National Institute of Mental Health के अनुसार मानसिक बीमारी से पीड़ित औसत व्यक्ति को मदद मांगने में 10 से अधिक वर्ष लगते हैं। इसलिए यदि आपको पता है कि कोई अवसाद से संघर्ष कर रहा है तो उन्हें इन विकल्पों में से कुछ को तलाशने के लिए सौम्यता से प्रोत्साहित करें। आप कुछ विशिष्ट कार्यों में मदद करने की पेशकश भी कर सकते हैं, जैसे आसपास के इलाके में थेरेपिस्ट को ढूंढना या डॉक्टर से पूछने के लिए प्रश्नों की सूची बनाना।
इसलिए यदि आप जानते हैं कि कोई अवसाद से संघर्ष कर रहा है तो उन्हें इन विकल्पों में से कुछ को तलाशने के लिए सौम्यता से प्रोत्साहित करें। आप कुछ विशिष्ट कार्यों में मदद करने की पेशकश भी कर सकते हैं, जैसे आसपास के इलाके में थेरेपिस्ट को ढूंढना या डॉक्टर से पूछने के लिए प्रश्नों की सूची बनाना। अवसाद से ग्रस्त किसी व्यक्ति को ये पहले कदम कठिन प्रतीत हो सकते हैं। यदि वे दोषी या शर्मिंदा महसूस करते हैं तो स्पष्ट करें कि अवसाद दमा या मधुमेह की तरह ही एक बीमारी है। ये कोई कमजोरी या व्यक्तित्व की विशेषता नहीं है और उन्हें खुद से ये अपेक्षा नहीं रखनी चाहिए कि ये भी वैसे ही अपने आप ठीक हो जाएगा, जैसे बांह का फ्रैक्चर होने के बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। यदि आपने स्वयं अवसाद का अनुभव नहीं किया है तो इसकी तुलना अपने निराशा के पलों से करने से बचें। उनकी अनुभूतियों की तुलना दुख की सामान्य अस्थायी भावनाओं से करने से वे अपने संघर्ष के लिए खुद को दोषी समझ सकते हैं। अवसाद के बारे में खुलकर बात करने से भी मदद मिल सकती है। शोध से पता चलता है कि किसी से आत्महत्या के विचार के बारे में पूछने से उनका आत्महत्या करने का जोखिम वास्तव में कम हो जाता है। मानसिक रोगों के बारे में खुली बातचीत कलंक को समाप्त करने में मदद करती है और लोगों के लिए मदद मांगना आसान बना देती है। और जितने अधिक रोगी उपचार चाहेंगे, वैज्ञानिक अवसाद के बारे में उतना ही अधिक जानेंगे तथा उपचार उतने ही अधिक बेहतर हो सकेंगे। स्वस्थ नींद आपके मानसिक स्वास्थ्य पर बड़ा प्रभाव डाल सकती है। ये याददाश्त के निर्माण में भी अहम भूमिका निभाती है। इस वीडियो में रात में चैन से सोने के लाभों के बारे में अधिक जानें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।